Hello friends, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel Siya and Mom Dad kitchen पर। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मोमोज़। तो आज मैं मोमोज़ बनाने का एकदम सिंपल ट्रिक आपको बतलाऊंगी और आप अपने घर पर बिना किसी तामझाम के बाजार जैसी मोमोज़ बनाकर रेडी कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए सबसे पहले मोमोज़ बनाने के लिए हमें स्टफिंग की तैयारी कर लेनी है। तो मोमोज़ के लिए स्टफिंग में सबसे मेन इंग्रेडिएंट है पत्ता गोभी।
मोमोज की
स्टफिंग के लिए मैंने यहाँ पर तैयारी कर ली है। यहाँ पर मैंने पत्ता गोभी एक कप ले लिया है और यहाँ पर एक शिमला मिर्च जिसे मैंने बारीक काट लिया है, तीन हरी मिर्च, तीन प्याज। प्याज को मैं कद्दूकस कर लूँगी। यहाँ पर गाजर को मैंने पहले से अच्छे से कद्दूकस कर लिया है छील कर उसको। और यहाँ पर नौ से दस लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा। तो यहाँ प्याज बचा था उसे मैं कर लूँगी कद्दूकस और अपने स्टफिंग की फिर तैयारी कर लेंगे। साथ ही हम जो लहसुन है हमारा और अदरक उसको भी हम अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। अब यहाँ पर जो मोमोज़ की स्टफिंग हमने तैयार की है उसको हम एक बॉयल में कपड़ा रख लेंगे, कॉटन का कपड़ा, उसमें इन सभी को डाल लेंगे। पत्ता गोभी, प्याज और गाजर, अदरक लहसुन का पेस्ट जो हमने तैयार किया है उनको भी इसमें डाल लेंगे और इसे अच्छे से निचोड़ कर इसके सारे पानी को बाहर निकाल लेंगे। इसका सारा पानी मैंने निचोड़ कर अलग कर लिया है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, आप चाहे तो इस पानी का इस्तेमाल मैदे को गूंथते समय कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसका इस्तेमाल नहीं करूँगी, इसे मैं साइड कर दूँगी, क्योंकि अगर मैं इसका इस्तेमाल करूँगी तो मैदे में थोड़ा सा कलर आ जाएगा, इसीलिए मैं इसे साइड कर देती हूँ। और दूसरी ओर हम मैदे को गूँथने की तैयारी कर लेते हैं। तो मैं एक मिक्सिंग बाउल ले लेती हूँ, उसमें यहाँ पर एक कप मैंने मैदा डाल दिया है। आप एक कप मैदे से पंद्रह से बीस मोमोज़ आराम से बना सकते हैं। तो इसमें हल्का सा मैं पानी डाल लूँगी, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इसे गूँथ लेंगे, एकदम से इसमें पानी नहीं डालेंगे। और इस मैदे को हम अच्छे से मसल मसल कर गूँथ लेंगे ताकि हमारा जो मोमोज़ है उसका शेप अच्छे से बनकर रेडी हो। हमें आटा एकदम टाइट नहीं लगाना है, ना एकदम पतला नहीं करना है, थोड़ा सा टाइट रखना है। तो चलिए ये हमारा आटा हो गया गुथ कर रेडी।
यहाँ पर मैदे को
थोड़ी देर सेट होने के लिए ढक के रख लेती हूँ और दूसरी तरफ मैं अपने स्टफिंग को थोड़ा सा पका लूँगी। स्टफिंग को ज़्यादा नहीं पकाना है, एकदम थोड़ा सा पकाना है। तो उसके लिए ऑयल मैंने गरम कर लिया, उसमें मैं हरा मिर्च डाल लूँगी, साथ ही इसमें मैं डालूँगी कैप्सिकम यानी कि शिमला मिर्च इसमें डाल लेंगे। उसके बाद जो बाकी के हमारे स्टफिंग है, पत्ता गोभी, प्याज और गाजर, अदरक लहसुन का पेस्ट, उसको भी डाल लेंगे और थोड़ा सा उसे भी हम पका लेंगे। यहाँ पर स्टफिंग में हल्का सा स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल सकते हैं। तो मैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डालूँगी और इसे अच्छे से मिक्स करके एक से दो मिनट ही इसे पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। तो ये हमारा जो स्टफिंग है वो बहुत अच्छे से पक गया है और अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल के ठंडा कर लूँगी। तो इसे मैंने एक प्लेट में ठंडा होने के लिए निकाल के रख दिया है और दूसरी ओर हम मैदे के छोटे-छोटे लोइयाँ काट लेंगे, मतलब तोड़ लेंगे और उससे हम रोटी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैं आपको बताती हूँ, पहले तो आपको लोइयाँ बना लेना है। आप जितने मोमोज़ बनाना चाहते हैं उतने लोइयाँ बनाकर तैयार कर सकते हैं। मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पर दो लोइयाँ ये देखिए बनाकर तैयार की हूँ। अब इसमें हम मैदे डाल लेंगे, उसके बाद इसको बेलेंगे। तो हमें रोटी ज़्यादा ना तो बड़ा बेलना है, ज़्यादा बड़े साइज में, और ना ही ज़्यादा छोटा। इसमें इसे हमें एकदम पतला और ये देखिए इतना ही हमें बेलना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने इसको बहुत अच्छे से पतला सा इसको बेल लिया है और अब मैं इसमें आपको स्टफिंग भर के दिखाऊंगी। आप चाहे तो इसको कटोरी या गिलास से काट के शेप दे सकते हैं गोलाई का। तो इसमें मैंने एक चम्मच स्टफिंग डाल दिया है और ये जो मैं आपको शेप बताऊंगी मोमोज़ का वो है मोदक वाला शेप। तो ये देखिए पहले तो इसके चारों तरफ अच्छे से पानी लगा लेना है आपको, जैसे कि मैं वीडियो में लगा रही हूँ। उसके बाद इसको इस प्रकार से फोल्ड करना है। ये देखिए आपको उंगलियों के बीचों बीच रख लेना है ताकि हमारा जो स्टफिंग है वो बाहर ना आए। ये देखिए, इसको इस प्रकार से फोल्ड करना है। पूरे रोटी को इसी प्रकार से फोल्ड करना है चारों ओर को, और इसे फिर हम मोड़ देंगे बीच से। तो मैं आपको दिखाती हूँ, ये जो मैं मोमोज़ बना रही हूँ वो मोदक शेप का मोमोज़ है, जैसे मोदक का होता है उसी टाइप का है। ये देखिए, मैंने चारों तरफ को अच्छे से फोल्ड किया है और इसे ऐसे घुमा देना है। तो ये बन गया हमारा मोदक शेप का मोमोज़, और ये हमारा फर्स्ट है। और मैं आपको सेकंड शेप दिखाती हूँ, डिज़ाइन दिखाती हूँ सेकंड वाला आपको कैसे बना। जो मोमोज़ का सेकंड वाला शेप है वो मैं आपको दिखाती हूँ। इसमें भी एक चम्मच मैंने स्टफिंग डाल दिया और इसके भी चारों तरफ पानी लगा दिया है और इसे हाथों के बीचों बीच इस प्रकार से रख लेंगे और दूसरे हाथ में पकड़ के इसको ऐसे एक के ऊपर एक फोल्ड करते जाएंगे। इसके आधे साइड को ही हमें फोल्ड करना है और जो बाकी के आधा बचा है उसको जो फोल्ड किए हैं उसके ऊपर ले जाकर चिपका देना है। तो ये देखिए, और इसको ऐसे दबा देना है। तो ये मुझे सबसे बेस्ट लगता है, मोमोज़ का सबसे बेस्ट शेप लगता है और बहुत इजी शेप है। तो आप इसे भी बनाकर देख लेना है, आपको ये बहुत ही अच्छा शेप है मोमोज़ का। और ये मैंने बनाया है गुजिया स्टाइल में। तो इसको मैंने बनाने के लिए एक चम्मच लिया है, इसमें भी स्टफिंग भर दिया और इसे चम इसमें चम्मच को इस प्रकार से ऐसे करती गई हूँ। आप देख सकते हैं, आप चाहे तो इसे भी बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे जो हमारे मोमोज़ है उसको सेकेंड वाले शेप से मैं बना लूँगी, वही मुझे सबसे बेस्ट शेप लगता है। तो बीच में हमें इसी प्रकार से स्टफिंग भरते जाना है और उसे एक साइड से मोड़ते जाना है और एक साइड से मोड़े हुए साइड में उसे ले जाकर हमें चिपका देना है।
यहाँ पर मैंने सभी मोमोज़ को सेकेंड वाले शेप में बनाकर रेडी कर लिया है। आप चाहे तो किसी भी शेप में इसे बनाकर रेडी कर सकते हैं। अब हम इन मोमोज़ को स्टीम करेंगे। तो चलिए इसके लिए हम ले लेते हैं यहाँ एक स्टीमर, जिसे हम छन्नी भी बोलते हैं। आपको दिखाती हूँ, ये किसी के भी घर पर आसानी से मिल जाएगा। तो इसमें मैं थोड़ा सा ऑयल लगा लेती हूँ ब्रश की मदद से, ताकि जो हमारा मोमोज़ है वो इस पर चिपके ना। तो इसमें अब हम ऑयल लगा लेंगे और इसमें एक एक करके सारे मोमोज़ को रख देंगे स्टीम करने के लिए। तो यहाँ पर मैंने एक पतीले में पानी गर्म करने के लिए रख दिया है गैस पर, आपको दिखाती हूँ। और उसमें हम इस स्टीमर को रख देंगे। फिर हम अपने मोमोज़ को अच्छे से स्टीम कर लेंगे। इसे ऊपर से अच्छे से कवर कर लेंगे। मोमोज़ को स्टीम होने में 30 से 40 मिनट का समय लगता है, तभी हमारा मोमोज़ अच्छे से स्टीम होकर रेडी होता है। तो आप इसे मीडियम हाई फ्लेम पर 30 से 40 मिनट तक के इसे अच्छे से स्टीम करें।
अब मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने इसे 30 से 40 मिनट तक बहुत अच्छे से स्टीम किया। ये देखिए हमारा जो मोमोज़ है वो बहुत ही बढ़िया, एकदम टेस्टी और एकदम अच्छा दिख रहा है। इसकी जो स्टफिंग है वो बाहर से ही नज़र आ रहा है, क्योंकि हमारा जो मैदा का रोटी था उसको मैंने एकदम पतला पतला सा बेला था। आप भी इसे एकदम पतला ही बेले, तभी आपका मोमोज़ एकदम अच्छा बनकर रेडी होगा। तो friends, मैंने इसे एक प्लेट में।
आपको दिखाती हूँ इसे एक प्लेट में निकाल के। ये देखिए कितना अच्छा वाइट वाइट दिख रहा है। तो friends, ये जो हमारा मोमोज़ है वो थोड़ा सा ठंडा होने के बाद एकदम सुंदर सा इसमें कलर आ जाता है, वाइट वाइट दिखने लगता है। तो आप इसे टोमेटो सॉस, ग्रीन चटनी, मेयोनीज किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, veg momos बनाकर ज़रूर देखें। ये बहुत आसान तरीके से बनकर तैयार हो जाता है। तो आप प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी आज की मोमोज़ वाली रेसिपी कितनी पसंद आई। साथ ही अगर पसंद आई हो वीडियो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर करें। तब तक के लिए बाय बाय friends, और आपके लिए नए नए रेसिपी लाते रहेंगे।